गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स क्लास सेकेंड पिछली क्लास में जो पिछला अपना पिरेड था उसमें हमने पढ़ा था किस परकार से आपको लिखनी है और देन बिफोर और बिट्वीन का भी यूज किया था हमने आज हम उसको आगे बढ़ा रहे हैं आज का हमारा जो टोपिक है वो है राइट आपको one-handed, one-two, two-handed counting लिखनी है जिस परकार से मैंने ये आपको बना के दिया है आपको अपनी जो box वाली notebook है math वाली जो note book है उस में ही आपको homework करना है तो इस परकार से जैसे मैंने एक आपके लिए करके दिया है 101 100 तक आपने कर ली थी वन डेट को जो ओंबक आपको दिया था 102 103 104 105 106 107 108 109 110 ऐसे मैंने आपको बना दे दिये हैं आपको यहां पर बीच में फिल करने हैं ठीक है अब यह सब होने के बाद आपकी यह आपता है बिगर और स्मॉलर आपको पता है पिछले क्लास में भी आपने पढ़ाओगा बिगर मतलब बड़ा इस्मॉलर मतलब से छोटा तो बिगर मतलब बड़ा बिग मतलब क्या हता है बड़ा एलिफेंट और डोग की जब बात करते हैं तो एलिफेंट और डोग में कौन बड़ा है एलिफेंट बड़ा है और डोग जो है वो छोटा है एलिफेंट इस बिगर दैन डोग एन डोग इस स्मॉलर दैन हम बात करते हैं यहाँ पर अपने numbers की तो जैसे आपको मैं यहाँ पर कहता हूँ 5 and 6 5 और 6 जो है इसमें कौन सा है यहाँ पर bigger कौन है 6 कौन है 6 6 is bigger than 5 ठीक है ऐसे ही आपको कुछ जैसे 200 तक counting हो गई है यहां तक मैं आपको दे शकता हूँ जैसे आपने यहां पर लिखा 17 and 26 counting की जो बात करते हैं तो counting में जो number आ रहे हैं अपने को जिन में अमें compare करना है तो counting में पहले आता है वो बाद में आने वाले कौन जो है 26 से पहले आता है तो 17 जो है वो क्या है smaller 26 जो है उससे bigger है ऐसे ही बात करते है handed और 90 की handed जो है वो 90 से बात में भी आता है और उससे क्या है बड़ा भी है और 90 जो है वो handed से smaller है ठीक है ऐसे ही smaller की बात करते है 9 और 10 में smaller कौन है 9 क्योंकि ये 10 से पहले counting में बोला जाता है ऐसे ही बात करते हैं इन सभी में कुछ numbers मैंने ले लिये हैं इन सभी numbers में से smaller number कौन सा है ये आपको बताना है तो आपको यही मैंने बताया कि इन में आप यह देखेंगे कि जो सबसे पहले counting जब हम बोलते हैं तो इन में जो सबसे पहले counting में आ रहा है इन सभी में से वो सबसे छोटा होगा 19 है 18 है 27 है 16 है तो counting की जब हम बात करते हैं तो इन में सबसे छोटा कौन है 16 कौन है smallest इन सब में सबसे छोटा कौन है smallest जो है वो 16 है और इन में सबसे बड़ा कौन है biggest मतलब इन चारों में सबसे बड़ा वो कौन है 27 ठीक है इसी के according आपको आज का यह homework के दिया जा रहा है इसकी पिक्चर में आपके ग्रूप में छोड़ दूंगा